नहीं, मैं तो वेट कर रहा हूँ कि कब लोग आप सब्सक्राइब करोगे। सुनने में आ रहा है सब्सक्राइब नहीं कर रहे हो भाई साहब। तो yes, my champions of the world, मैं हूँ 3dxchetan। दो scenario, what if the Rock and CM Punk दोनों के दोनों रिटर्न कर जाते हैं इस royal rumble 2023 के इवेंट के अंदर। Massive blockbuster reaction of course, but उसके अलावा अगर ये दोनों रिटर्न कर रहे हैं इस royal rumble के अंदर, देन किसको जीतना चाहिए? Because that is massive, right? एक हॉलीवुड का मेगा स्टार आ रहा है, एक wrestling का मेगा स्टार मैं कहूंगा when it comes to the hype के हाँ यार हमको ये बंदा चाहिए, सात से ज़्यादा सालों से हम इस बंदे का वेट कर रहे थे। लेट्स से कि हम चलो इसका ऑल एलीट wrestling का रन जो है उसको भी फॉरगेट कर देते हैं। लेट्स से कि ये wwe के बाद अभी तक दिखाई नहीं दिया wrestling इंडस्ट्री में। हाँ, यूएफसी का थोड़ा सा केस चला था वो उस, चलो उसको भी भूलते हैं। लेट्स से कि चलो वो सब भी नहीं हुआ था। CM Punk डायरेक्ट 2014 की royal rumble के बाद अब 2023 की royal rumble में देखने को मिलेंगे, ठीक है। तो ऐसे में क्या the rock जीतना चाहिए या फिर CM Punk जीतना चाहिए? That is a bigger dilemma than कि मुर्गी पहले आई या फिर अंडा। खैर, the Rock and CM Punk, I mean two of the rivals जो कि royal rumble में खुद एक दूसरे के अगेंस्ट wwe चैंपियनशिप के लिए लड़े। अब ऐसे में मैं किसको पिक करूंगा उसी पर ये वीडियो बेस रहेगी। एंड लेट्स सी कि आप लोग अगर ये दोनों आते हैं तो आप लोग किसको पिक करोगे as the winner for this Royal Rumble 2023। And I am not saying कि इन दोनों में से ही किसी को, आप किसी और को भी पिक कर सकते हो कि हाँ आपको लगता है कि the Rock and CM Punk आ तो रहे बट फिर भी मुझे लगता है कि वो जीतेगा, तो ऐसे में भी आप विनर पिक कर सकते हो। But my pick is CM Punk. Wild pick, right? But that's what I am known for. मतलब जब रोमन रेंस और लोगन पॉल का मैच चल रहा है, everybody is rooting for Roman Reigns, I am rooting for Logan Paul, even though I know that Roman Reigns is going to win, but फिर भी मैं लोगन पॉल की साइड हूं। तो सोच रहे हो कितना वाइल्ड प्रेडिक्शन लेने का मन करता है। The Rock, if you smell and cult of personality दोनों बचता है, बट देन आई से कि नहीं, CM Punk को जीतना चाहिए। नंबर वन रीजन बीइंग एक ऑब्वियस रीजन जो कि मैं कहूंगा कि अब ए-, एक, एक क्लीशे बन चुका है कि the rock को जरूरत नहीं है। अबे सेरोलैक का डब्बा है क्या कि the rock इतना बड़ा हो गया अब उसको जरूरत नहीं है। खैर मान सकते हैं कि the rock, क्योंकि wwe एक चीज ऐसी है कि यहाँ पर अगर आप एक सेलिब्रिटी हो तो आपको मैच लेने के लिए कुछ वो जरूरत नहीं। अबे जॉन सीना ने अंडरटेकर से कैसे मैच लिया था? अबे मिशेल मकूल के इंस्टाग्राम को मेंशन कर दिया बस। तो सोचो the rock के लिए तो कितना आसान होगा रोमन रेंस से मैच लेना, जब लिटरली वो एक फैमिली के अंदर है। तो मेरे को नहीं लगता कि यहाँ पर एक्चुअली में the rock को कोई ज़रूरत है। मैं काइंड ऑफ अग्री करना चाहूँगा, uh, because at least when it comes to CM Punk को जिताने के लिए इतना तो हम कर ही सकते हैं यार। अभी यहाँ पर ये भी चीज़ कंसिडर करने वाली है दैट हम CM Punk के ऑल एलीट wrestling के रन को भले ही फॉरगेट कर सकते हैं, बट हम इस चीज़ को फॉरगेट नहीं कर सकते that he has been a problematic 40 year old guy in the last 2 years for All Elite Wrestling और maybe for wrestling fans in general. तो क्या वो एनवायरनमेंट wwe में लोग चाहेंगे? क्या वो wwe के जो बैक स्टेज में लोग रहते हैं, क्या वो लोग चाहेंगे कि हमें CM Punk का ये एटीट्यूड देखने को मिले? मैं चाहता हूं मिले, और रोमन रेंस CM Punk को उनकी जगह भी दिखा दे, because Roman Reigns is a great locker room leader और लॉकर रूम लीडर के सामने CM Punk की नहीं चलने वाले, that is for sure. मेरे को लगता है कि लोग कह रहे हैं कि नहीं CM Punk कितना बुरा है, मैं मान रहा हूँ बुरा है और हो सकता है कि भाई ऐसी बचकान हरकतें करता है, बट रोमन रेंस और wwe के रोस्टर के आगे नहीं चलने वाली, ट्रस्ट मी ऑन that. और अगर वो wwe के अंदर आएगा तो सुधर के ही आएगा, ऐसा तो आने वाला भी नहीं है वो। अगला रीजन जो मैंने रखा है वो, वो ये है कि it's CM Punk, so come on, मतलब CM Punk को नहीं जीताओगे यार किसको। We have seen Alberto Del Rio winning the Royal Rumble for God's sake. तो ऐसे में CM Punk मेरे को नहीं लगता कि एक बैड चॉइस होने वाली है, it is a good choice, है ना। और स्टार्टिंग में तो हम पहले से रूट करते थे ना कि CM Punk जीतना चाहिए, CM Punk जैसा रेसलर जीतना चाहिए, guys like CM Punk, Rollins, AJ Styles. तो I don't know कि इसमें किसी को कोई भी इश्यू आने वाला है, स्पेशली यार CM Punk का खुद का ड्रीम था। I am not saying कि CM Punk के ड्रीम्स को फुलफिल करा जाए, ऐसे तो फिर भाई साहब CM Punk का, सॉरी कंपनी का बंटाधार हो जाएगा, बट I am just saying कि royal rumble जीतने से हार्म नहीं होने वाला। तो इसीलिए जो इसका थर्ड रीजनिंग है मेरे हिसाब से वो इसी के लीड करते हुए कि अगर CM Punk royal rumble जीतते हैं then he can choose Roman Reigns for the WrestleMania main event and Rock versus Roman Reigns for the night two main event, और वाइस वर्सा कि हाँ भैया नाइट वन में Rock versus Roman and then CM Punk versus Roman Reigns, जैसा भी ठीक लगे। अभी वो तो हम डिसाइड करने वाले नहीं है, but I am just saying कि जो भी royal rumble विनर होगा वो भी लड़ सकता है एंड रॉक वर्सेस रोमन तो लाइक एक पत्थर की तरह रहने ही वाला है। तो मेरे को नहीं लगता कि ऐसे में कुछ चेंजेस आने वाले हैं। तो इसीलिए CM Punk और रोमन रेंस में मैं चाहूंगा कि CM Punk को ज्यादा तवज्जो दी जाए जीतने के लिए, और CM Punk थोड़ी मेहनत कर लेना भाई साहब, ये यूएफसी नहीं है कि आप ढाई ढाई मिनट के अंदर बाहर निकल जाओगे। भाई इतना तो होगा कि अगर आते royal rumble में हार गया बंदा और अगर royal rumble नहीं जीता तो जो उसके अंदर की इविल स्ट्रक्चर बन चुका है इस कॉर्पोरेट को लेके, I think वो और भी ज्यादा बड़ा हो जाएगा। हमें उसको डिस्ट्रॉय करना है, ना कि उसको और ग्रो करना है। अब ये वीडियो ऐसा लग रहा है कि ये CM Punk को केटर करने के लिए दी है कि भैया CM Punk इस वीडियो को देखो कितनी चाटी है चेतन ने, but it is not like that. I am just saying कि यार royal rumble में the rock भले ही आ सकते बट CM Punk का ना एक अलग ही लेवल होगा। अ, अभी लोग मान नहीं रहे होंगे, अभी तो लोग कह रहे हैं कि the rock आ गया तो भाई ये करेंगे ये करेंगे। ट्रस्ट मी ऑन that, अगर CM Punk आ गया आप कुछ करने के लायक ही नहीं बचोगे, most of the people will die. <laughs> Trust me यार, ये बहुत भयंकर बात होने वाली है यार। The rock के लिए इतने ज्यादा रिस्पॉन्स इसीलिए आ रहे हैं क्योंकि ऑलरेडी ये कंफर्म्ड दिखाई दे रहा है कि the rock का रिटर्न होने वाला है। एज सुन एज आपको CM Punk का पता चल जाएगा, खैर पता तो चलवाना ही नहीं है, अगर ये डायरेक्ट ही रिटर्न होता है वो ज्यादा बेस्ट होगा। एक और चीज पता चल जाएगी, anything can happen in WWE. और सबसे बड़ी बात, last year All Elite Wrestling की तरफ से कोडी रोड्स आया था, इस साल CM Punk आएगा, तो फिर हम ये एक्सपेक्ट करेंगे कि नेक्स्ट ईयर कोई और आएगा, Chris Jericho, Dean Ambrose, you never know. और CM Punk के आने से अब भाई साहब क्या ड्रीम मैचेस के रास्ते खुलेंगे। CM Punk versus AJ, CM Punk versus Rollins, CM Punk versus Cody, CM Punk versus Roman.
मजा ही आ जाएगा। खैर ड्रीम मैचेस तो पहले ही मत बोला करो भाई साहब, क्योंकि जिस तरीके से हमने एज वर्सेस एजे स्टाइल्स के रेसलमेनिया में डिसअपॉइंट हुए थे वैसे ही नहीं होना। एंड फाइनली लाइक इस टॉपिक को एंड करते हुए मैं इतना कहना चाहूंगा कि रोड टू रेसलमेनिया इस साल की ऑलरेडी इतनी इंटरेस्टिंग है, और उसमें भी अगर आप Cody Rhodes, the Rock and CM Punk जैसे फ्रेश एंट्रीज इंक्लूड कर दोगे, ये तो एक ड्रीम सिनेरियो बन जाएगा कि किसी ने जो है ये शोकेस मोड या फिर road to WrestleMania mode on कर दिया टू के के अंदर और अपने कस्टम सुपरस्टार्स डाल दिए, क्योंकि ऐसा तो अच्छा तभी बनता है। कमेंट्स भी लेना चाहेंगे। विश्वजीत मंडल ने लिखा है कि कोर्ट का जज अगर आर ट्रूथ होता तो मजा आ जाएगा। भाई ये तो मेरे दिल की बात ले ली, लेकिन सीरियसनेस समझो यार, आप सीरियसनेस नहीं समझ रहे हो। सैमी जेन की लगने वाली है। आपने रॉ ट्रिपल एक्स का पोस्टर देखा है सैमी जेन और इस ट्राइबल कोर्ट वाले का? ऐसा लग रहा है कि सारे के सारे ब्लड लाइन मेंबर्स बजाने वाले हैं सैमी जेन की, उस पोस्टर्स से ये लग रहा है। सैमी जेन का रिएक्शन ही आप उसमें देख लेना। तो नहीं आर ट्रूथ तो नहीं, अगर आर ट्रूथ आ गया तो उस सेगमेंट की पूरी सीरियसनेस का सत्यानाश हो जाएगा, क्योंकि फिर तो वो फनी सेगमेंट में ही चला गया अपने आप। एमडी लिखॉन ने लिखा कि Raw Triple X is incomplete without Edge and Lita. Are you saying Raw Triple X और just Triple X? Because in both the cases I think you are right. But नहीं, एज और लीटा का सेगमेंट अगर आपको देखने को मिल गया तो फिर आपको एक बेथ फिनिक्स और लीटा का भी सेगमेंट देखने को मिलेगा, जिसके बाद में बेथ फिनिक्स जेल जाती दिखाई देंगी। हमें वो नहीं चाहिए। आई कमेंट फैक्ट्स ने लिखा कि here is a fun fact. Oh wow, fun fact आया है। A 41 gun salute is a traditional salute to a royal birth in Great Britain. WWE से रिलेटेड कैसे है ये? Wow, what an energy drop. Thanks to comment facts. <laughs> Akshay Chauhan ने लिखा है कि Sami brother, take a day off. Don't you show up on Monday physically. You can attend the court proceedings through online modes. भाई मेरे को तो लगा आगे चल के बंदा लिखने वाला है कि sponsored by Zoom meetings. <laughs> But नहीं भाई, ये, ये बंदा सीरियसनेस समझ गया। ये आर ट्रूथ वार ट्रूथ जैसे कमेंट्स नहीं है। अक्षय भाई आपने इसकी सीरियसनेस को समझा और आपने सैमी जेन को एक सही हिदायत दी है, बिकॉज अगर आप शो अप करते हो then there is a big chance कि आप कुटने वाले हो। सोलो सिकोआ आपके मुंह पर अटैक करेगा, जे उसो जिमी उसो आपके चेस्ट पे अटैक करेंगे और रोमन रेंस आपके दिल पर अटैक करेंगे। मेरे हिसाब से Zoom meeting is the best option. Ashish Prajapati ने लिखा कि royal rumble से ज्यादा एक्साइटमेंट तो रॉ ट्रिपल एक्स में है। पहली बात तो नहीं, ये वो ट्रिपल एक्स नहीं है जो आप सोच रहे हो, तो एक्साइटमेंट कम कर। By the way royal rumble से ज्यादा एक्साइटमेंट इसमें, बस यहाँ, यहाँ पर आप चूक गए। यहाँ पर मतलब एक, एक अंदर से जो कनेक्शन था ना, वो ऐसा लग रहा है आपने तोड़ दिया, आपने बिट्रे कर दिया हमको। अच्छा सा नहीं लग रहा है यार अब। रोहन सिंह चैंडल ने लिखा है कि चेतवा कल रॉ में क्या स्टेज ओल्ड वाला आ सकता है क्या? By the way Raw Triple X का लोग एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि प-, प-, पुराना वाला स्टेज आएगा, मेरे को नहीं लगता। आई स्टिल थिंक कि जिस तरीके से रॉ 25 में हुआ था वैसा ही होगा कि मैनहट्टन का जो रॉ फर्स्ट वाला स्टेज था वो अलग रहेगा, वहां से भी दिखाया जाएगा और रॉ करंट वाला सिनेरियो से भी दिखा जाएगा। That's what my thinking is. मेरे को नहीं लगता कि वो एक रॉ के लिए इतनी मेहनत करने वाले हैं, क्योंकि when it comes to the मेहनत आई थिंक wwe ने तो उस पर गिव अप ही कर दिया है। Anyways, that's it for this video. Definitely comments में लिखकर बताना when it comes to The Rock and CM Punk, who is your pick to win the Rumble?
Look in my eyes what do you see cult of personality एक मिनट। ये CM Punk का ये एज का गा दिया मैंने? नहीं एज का तो आई सी क्लियरली और ये पूछ रहा है कि what do you see हाँ देखने का बड़ा यार, ऐसे सी जॉन सीना कह देता है कि you can't see मी चलो खैर, अभी हम मिलते हैं कल की वीडियो में। आज के लिए इतना ही था। कमेंट्स में लिखना अगर आपको वीडियो पसंद है तो प्लीज़ लाइक और शेयर करो, चैनल को सब्सक्राइब करो।